और दोस्तो मैं अरुम भारदो स्वावत करता हूँ आपके अपने यूटूब चैनल आरो टेक्निकल एक्सपर्स में तो दोस्तो आज की वीडियो में मैं बहुत ही एहम टोपिक लेने वाला हूँ और वो टोपिक है हम जो वाटर पिरफेर यूज़ कर रहे हैं मालो हम एक यूवी वाटर पिरफेर यूज़ कर रहे हैं या यूवी प्लस यूएफ वाटर पिरफेर यूज़ कर रहे हैं या आरो प्लस यूवी वाटर पिरफेर यूज़ कर रहे हैं मल कोई भी ऐसा water purifier जिसमें की UV lamp का यूज किया गया है उस UV lamp को हमें कितने समय बाद change करना चाहिए जिया दोस्तों ये बहुत ही अच्छा question हमारे एक YouTube subscriber है या viewer है उन्होंने हमसे आज किया तो मैंने का चलो ये चीज़ भी आप लोगे के साथ share करने चाहिए क्योंकि जनरली क्या होता है हम जो water purifier यूज करते हैं उसका हमें ये तो पता है कि sediment filter कब change करना चाहिए carbon filter कब change करना चाहिए ये सारी चीजों की तरफ तो हमारा ध्यान जाता है लेकिन जो main हमारा UV lamp जो रहता है ये देखे ये जो UV lamp है ये हमारे RO water purifier में UV chamber एक होता है UV chamber के अंदर ये हमारे UV lamp होता है और अब UV lamp से जो rays निकलती है वो rays होती है अल्ट्रा वालेट rays जो की पानी पर जब बढ़ती है तो जो पानी के अंदर germs और bacteria वायरिस वगर रहते हैं वो deactivate हो जाते हैं लेकिन इस lamp का भी एक time period होता है कि इतने time बात इस lamp को change कर देना जाहिए जैसे कि अब बात करते हैं थोड़ा और हम आगे चलेंगे अब मालो आपका water purifier ऐसी जगा लगा हुआ है सबसे बहले तो थोड़ा आपको और मैं explain करने की कोजिश करूँगा यह UV lamp जो रहता है यह UV lamp रहता है UV chamber के अंदर भी जो रहता है UV chamber के अंदर एक quartz glass रहता है मला यह lamp उस इसकी जो rays है वो quartz glass से होती हुई हमारे पानी पर बढ़ती है अगर UV chamber में नमकीन पानी घूम रहे मालो नमकीन पानी अगर UV chamber में चल रहा है या कुछ time period बात भी हमारे जो UV का quartz glass रहता है उस पे एक white layer जमना शुरू हो जाता है ठीक है दोस्तों अब white layer जब जमन और जैसे जैसे उसकी transparency कम होना start होती है तो UV rays तो मालनों सही काम कर रहे इसकी rays सही आ रहे लेकिन जब उस transparency कम होने के बाद इसकी rays जो है डारेक्ट जो पानी पर पड़ती है तो उतना bacteria virus पे उसका असर नहीं होता एक रीजन तो यह रहता है कि इसकी life जो है कि किस वज़ा से हमें पता चले कि हमारे जो पानी में जम्स बैक्टिरिया वो सही से किल नहीं हो रहे या वे अम मालो हम घर में भी अगर कोई LED लेंप यूज करते है या टूब लाइड यूज करते है तो अपने नोट किया होगा कि उसकी light बुझ रहती है जब नया रहते है तब तो उसकी light बहुत bright रहती है लेकिन कुछ time period बात उसकी जो light वो dim होना स्टार्ट हो जाती है या उतनी bright नहीं रहती वो धीमी होनी स्टार्ट हो जाते है फिक ही बढ़नी शुरू हो जाती है तो वो उतना असर उतना bright या उतनी light नहीं देती तो सेम इसी टैप से हमारे UV में भी है इसकी जो समता जो है वो धीरे धीरे कम होती जाती है मनलों आज अगर हमारी यह jumps bacteria अगर 100% किल कर रही है इसकी rain तो एक time period के बाद इसकी jumps bacteria किल करने की समता खतम हो जाती है उतने jumps bacteria यह किल नहीं कर पाती है तो अब हम यह कैसे पता चले कि कितने time इसकी कितना इसका period है तो एक roughly एक साल maximum अगर आप चाहते हैं कि जिस परपस से आपने आरो लगवा रखाया यह UV बार्टर पिरफायर लगा रखाया वो सही से काम करें तो एक सवा साल में आपको UV lamp जो है change कर देनी चाहिए अब माल लो अब एक सवा साल या जो आप माल लो कि 9000 घंटे जो एक मैंना इसका लाइफ रहती है तो 9000 घंटे के बाद जो है यह उतना असर नहीं कि तो अगर आपको लगता है कि आपका जो UV सिस्टम है वो 9000 घंटे या 10,000 घंटे हो गया तो आपको UV lamp जो है change कर वा लेना चाहिए नया UV lamp लगाना चाहिए और माल लो आप वाटर पिर फैर को माल लो 9000 घ चलो 12 महीन यह उज नहीं किया छे में इस बार यूज किया छे में रुक रुक के भी यूज किया तो आपको आइडिया होगा यह रफली एक आइडिया लगा सकते है कि भई 11-12 महीन हो गया तो UV lamp भी हमें जरूर चेंज कर वा लेना जैए जिस स्टेप से हम अपने आरो के फ इसे पानी नहीं करती। वो बाई-पास पानी हो के आ रहा है। अगर आप health कौन्सी ऐसे है और अगर यह ध्यान लगते कि हमारी UV probe पर काम करने चाहिए और काम करने चाहिए और इसका असर भी पानी पर सही होना चाहिए इस की rage का तो एक साल बाद जरूर चेंज कर्वा हो ह और अगर आपको यह जानकारी पसंद आई जो कि एक एक एहम जानकारी है क्योंकि इस टॉपिक में मैंने देखा है कि बंदे बात नहीं करते हैं यूवी लैम के ओपर कि इसे चेंज किने टाइम बात कर दें देना चाहिए तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आई तो प्ली लाइकन और और पर प्रेस कर लिजिए आज की वीडियो में इतना ही थैंक्स फर वोचिंग